पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
सबसे पहले तो होली की आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएँ, बधाई। आपको बता दें कि Bihar की राजनीति होली के दिन भी अपने चाल में कोई भी परिवर्तन नहीं कर पा रही है। लगातार Bihar की राजनीति को लेकर के जो बातें सामने आ रही हैं, हमने एक दिन पहले ही आपको बताया कि किस तरह से NDA में भी अब सीट शेयरिंग का समझौता के बाद कैंडिडेटों का चयन हो गया है, लेकिन इस कैंडिडेट चयन में भी कई पेंच अभी फंसे हुए हैं। आपको हमने बताया कि कई लोगों के टिकट कटे हैं और कुछ बहुत सारी बातें अभी होनी बाकी हैं। एक तरफ जहां इस नामों के आने के बाद कई उम्मीदवार जो वर्तमान में सांसद हैं वो विद्रोही हो गए हैं, तो वहीं कई लोगों ने कहा है धैर्य रखने की बात कर। वहीं आपको बता दें कि जहां एक तरफ जनता दल यूनाइटेड में कई लोगों को टिकट से बेटिकट किया गया है, कई सीटें इधर से उधर हुई हैं, अदला बदली हुई हैं, और दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी ने भी बहुत सारे परिवर्तन किए हैं, कई लोगों के टिकट कटे हैं, कई नए लोगों को जोड़ा गया है। इन सारी बातों को लेकर के अब जो वर्तमान परिस्थिति बनी है वो असमंजस की स्थिति पैदा कर रही है। इस असमंजस की स्थिति में एक बात तो साफ-साफ नजर आ रही है कि भारतीय जनता पार्टी और जनता दल यूनाइटेड ने जो फैसला किया है और उस फैसले के बाद जो स्थिति पैदा हुई है और पिछले 24 घंटे में जो रिपोर्ट आ रहे हैं अलग-अलग क्षेत्रों से, वो काफ़ी चौंकाने और डराने वाले भी हैं। इसको लेकर के अब कहा जा रहा है कि आधा दर्जन ऐसी सीटें हैं जिसमें ताज़ा रिपोर्ट आने के बाद भारतीय जनता पार्टी और नरेंद्र मोदी काफ़ी परेशान नजर आ रहे हैं। NDA में सीट और कैंडिडेट पर हो सकता है फिर से बदलाव, यानी ये बातें हम नहीं कह रहे हैं बल्कि चर्चा ज़बरदस्त है कि सीट शेयरिंग समझौता तो ठीक-ठाक हो गया, उसमें कई दलों ने ए, कहा जाए तो NDA से अपना नाता तोड़ लिया, तो कई दल इस इंतज़ार में थे कि NDA में उनको मौका मिलेगा, लेकिन नहीं मिला। तो इस फेज से तो कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी और NDA गुजर गई, लेकिन जो ये दूसरा फेज है कैंडिडेट के चयन के बाद, उसके बाद एक से एक कहानी सामने आ रही है और इन कहानियों ने कहीं ना कहीं जहां एक तरफ भारतीय जनता पार्टी, वहीं दूसरी तरफ जनता दल यूनाइटेड को काफ़ी डराया है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के विरुद्ध और जनता दल यूनाइटेड के विरुद्ध जिस तरह से लालू प्रसाद स्ट्रेटजी बना रहे हैं वो काफ़ी दिलचस्प भी है और डरावना भी है। आपको बता दें कि पिछली बार के रिजल्ट को अगर देखें तो आधा दर्जन ऐसी सीटें हैं जिस पर कड़ी टक्कर हुई थी और इस बार भी लालू प्रसाद चूंकि फ्रेम में हैं और एक से एक रणनीतियाँ बना रहे हैं, तो ये मान के चलिए कि लड़ाई आसान नहीं होगी।
2014 और 2019 जैसी परिस्थितियां भी नहीं है। हालांकि राम मंदिर को लेकर के भारतीय जनता पार्टी अपनी पीठ थपथपा रही है। तो वहीं आपको बता दें कि इन सारे विषयों को लेकर के, जातीय गणना से लेकर के जिस तरह का रणनीति बनाया है लालू प्रसाद ने, वो काफ़ी चौंकाने वाला है। हालांकि अभी भी एक बात साफ नजर आ रही है कि कांग्रेस और आरजेडी के बीच में अभी भी समझौता नहीं हुआ है और ऐसा लग रहा है कि दोनों आमने सामने और फ्रेंडली फाइट करेंगे। लेकिन इस बीच में आपको बता दें, आधा दर्जन सीटों पे यह कहा जा रहा है कि NDA के कैंडिडेट पर विचार किया जा सकता है। अब इस बात को लेकर के 24 घंटे से जो चर्चा चल रही है, कई लोगों को बधाइयां दे दी गई हैं, कई लोगों को इधर से उधर कर दिया गया है। इन सब के बावजूद आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी ने जो सर्वे रिपोर्ट देखी है उसमें जनता दल यूनाइटेड काफ़ी कमज़ोर नज़र आ रही है। ऐसी स्थिति में अगर नरेंद्र मोदी को एक बार फिर से प्रधानमंत्री की कुर्सी पर बैठाना है तो भारतीय जनता पार्टी को कड़े फैसले लेने पड़ सकते हैं। यानी कि सीधी तौर पे आप समझ लीजिए कि जो वर्तमान परिस्थिति बनी है वो इस बात की तरफ इशारा कर रही है कि NDA में एक बार फिर से कैंडिडेट के नाम पर विचार किया जा सकता है। सिंबल देने से पहले भारतीय जनता पार्टी नामों का चयन कर चुकी है, जदयू नामों का चयन कर चुकी है। अब इसमें एक नया ट्विस्ट आया है, क्योंकि जिस तरह से विद्रोह हो रहा है NDA के भीतर, चाहे वो जदयू हो या फिर भारतीय जनता पार्टी हो, उस विद्रोह का सामना करते करते अचानक से भारतीय जनता पार्टी को एक मूवमेंट लेना पड़ेगा, एक मूव करना पड़ेगा और ये मूव हो सकता है कि कैंडिडेट के नाम बदलने से भी शुरुआत हो सकती है। जुड़े रहिएगा Bharat Live के साथ। कई लोगों को रंगों का त्यौहार खुशी लेकर के आया है, तो कई लोगों को रंग लगाने के बाद भी हो सकता है कि रंग बदलना पड़ सकता है। जुड़े रहिए Bharat Live के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।